आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें, दिल की नजर से दुनिया को देखो, दुनिया सदा ही हंसी है। हो हो आती रहेंगी बहारें। हंस हंस के सब दर्द भुला दे, हर गम को खुशियों की दुआ दे, गीत वफा के प्यार की सरगम बन के रहेंगे दिलों में सदा हम। है मुझे यकीन जीना है यही, इसी को कहे जिंदगी। हो आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें, हे आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें।
चिंटू चलो यहाँ से, बच्चा है इसलिए रोक भी नहीं पाई।
बच्चे से मैं कोई दुश्मनी नहीं।
tv serial के ऑडिशन के लिए एड है, तुम एक बार ट्राई क्यों नहीं करते?
हाँ भैया, एक बार कोशिश करके देख लीजिए।
शादी का मुहूर्त निकलवा दो।
नहीं पापा, शादी के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं हूँ।
आप चाहें तो इस परिवार को Rashmi के मनहूस साए से बचा सकते हैं।
शादी क्यों पोस्टपोन कर?
घर के हालात कुछ ठीक नहीं है।
क्या इस वक्त की और वजह भी हो सकती है?
तुम्हें क्या लगता है?
मधु भी तो एक वजह है। अंजू दीदी, अंजू दीदी, मम्मी पापा, क्या हुआ Rashmi? अंजू दीदी, क्या आप मुझसे नाराज हैं? क्या आप अमर और मेरी शादी के खिलाफ हैं? बताइए ना दीदी। Rashmi, मम्मी,
क्या हुआ बेटी?
मम्मी, आप नहीं चाहती कि मैं आपके घर की बहू बनूं? क्या आप नहीं चाहती कि अमर और मैं शादी जैसे पवित्र बंधन में बंधे?
क्या हुआ है Rashmi बेटी, आज ऐसे सवाल क्यों कर रही हो तुम?
पापा, ये सवाल आप मुझसे नहीं, अपने बेटे अमर से पूछिए, जिसने हमारी शादी को एक सवाल बनाकर रख दिया, जिसके वो हर रोज एक नए जवाब देते हैं। अब क्या हुआ दीदी? आप वो कह रहे हैं कि घर के हालात ठीक नहीं है और ऐसे हालात में हम शादी नहीं कर सकते, इसलिए कम से कम छह महीने के लिए रुकना पड़ेगा। पापा, मैं आपसे पूछती हूँ, ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया जिसकी वजह से शादी पोस्टपोन करनी पड़ रही है? या फिर या फिर मुझसे कोई गलती हो गई हो? मम्मी, अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो प्लीज आप लोग शिकायत कीजिए ना।
नहीं Rashmi, रोना बंद कर दो। तुमसे कोई गलती नहीं हुई है, ना ही हमें कोई शिकायत है तुमसे।
अमर, अमर, तुमने सुना? मुझसे कोई गलती नहीं हुई, इन सबको मुझसे कोई शिकायत नहीं है। फिर फिर शादी क्यों पोस्टपोन कर रहे हैं? हम शादी क्यों नहीं कर सकते अभी?
मैं बताता हूं, इसे शिकायत तुमसे नहीं बल्कि मुझसे है। बेटी, दरअसल बात यह है कि पिछले कुछ महीनों से मुझे बिजनेस में बहुत ही घाटा हो रहा है, काफी बड़ी लॉस खाई है मैंने, जिसकी वजह से मैं कैश क्राइसिस फेस कर रहा हूं। वैसे ही मैं ये बिजनेस की बातें घर पर किसी को बताना नहीं चाहता था, लेकिन लगता है मेरे बेटे को पता चल गया है और एक बेटा होने के नाते वो यही चाहता होगा कि मैं इस क्राइसिस में से उभर आऊं और बाद में हम शादी करें तो ही अच्छा हो। लेकिन तुम चिंता मत करो बेटे, मेरा एक लौता बेटा है, आखिर उसकी शादी वैसे ही होगी जैसे हम सब चाहते थे, धूमधाम से। क्यों बेटे?
हाँ हाँ पापा।
देख लिया ना उनका बहाना। हमने उनसे कहा नानी माँ की तबीयत ठीक नहीं है ना, एक ना सुनी। हमें उससे अच्छा लगे या बुरा, उन्हें कोई परवाह नहीं है। देख लिया उनका असली चेहरा।
मम्मी ऐसी बात नहीं है, जरूर उन्हें कोई प्रॉब्लम होगी, इसलिए तो उन्होंने शादी थोड़ी सी पोस्टपोन की है।
क्या प्रॉब्लम होगी?
मम्मा उन्हें थोड़ी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, इसलिए वो थोड़ा सा वक्त चाहते हैं।
मैं नहीं मानती, ये एक बहाना है। मधु ने सही कहा था, उन्हें किसी की फीलिंग्स की बिल्कुल परवाह नहीं है।
मम्मी प्लीज, मधु झूठ बोल रही है और अब ये बात भी मुझे आपको बतानी पड़ेगी। मम्मा उस घर के लोग ऐसे नहीं हैं। इन बातों से हमारे बीच दूरी पैदा करके मधु अमर के करीब जाने की कोशिश कर रही है। मम्मा मुझे अमर पर पूरा विश्वास है और उसी विश्वास के बलबूते पर मैं आपको कह रही हूँ कि अमर सिर्फ मुझसे प्यार करता है और किसी से नहीं। और अपनी प्यार की खातिर छह महीने तो क्या, मैं पूरी उम्र इंतजार करूंगी।
पागल हो गई क्या? क्यों अपनी जिंदगी बर्बाद करने पर तुली हो? वक्त का कोई भरोसा नहीं। अगर वक्त पे हमने सही कदम नहीं उठाया तो अफसोस करने के सिवा हमें कुछ नहीं हासिल होगा।
नहीं मम्मा, ऐसा नहीं होगा। मेरा मन कहता है कि जो भी होगा अच्छा ही होगा। मम्मी आज तक आपने मेरा हर फैसला माना है, मैं इस बार भी आपका सपोर्ट चाहती हूँ। बिलीव मी, मैं जो कुछ भी करूंगी आपकी इजाजत से ही करूंगी। प्लीज मम्मी मेरी बात मान लीजिए।
ठीक है, अगर तुम्हारी यही जिद है तो कोई बात नहीं, हम तुम्हारी ये भी जिद पूरी करेंगे। लेकिन कुछ भी कहो, अमर पर से मेरा विश्वास कम होता जा रहा है। बस।
नीतू, नीतू, मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, मेरा नाश्ता। अरे वाह, नाश्ता ऑलरेडी लगा दिया। हम्म हम्म बहुत अच्छा है। क्या हुआ नीतू, तुम इतना परेशान क्यों लग रही हो? नीतू, बात क्या है?
पैडी, तुम आज ऑफिस मत जाओ ना।
क्यों, कोई खास बात है क्या? देखो नीतू, आज मेरा ऑफिस जाना बहुत जरूरी है।
पैडी, मैं ये सब कुछ कैसे फेस कर पाऊंगी?
क्या?
पैडी, अगर पापा आ गए तो मैं उनका सामना नहीं कर पाऊंगी। और फिर तुम्हारे पापा भी तो अपने नए कॉन्ट्रैक्ट में बिजी हैं। तुम ही बताओ मैं उनसे कैसे बात कर पाऊंगी?
देखो नीतू, यहाँ पे इतने सारे लोग हैं, कुछ प्रॉब्लम हो तो नानी माँ को बोल देना, वो संभाल लेंगी।
इसी बात का तो डर है पैडी, अगर पापा ने मुझे इन सब लोगों के बीच में देख लिया तो पता नहीं क्या सोचेंगे। तुम नहीं जानते पैडी, पापा को समझाना ही सबसे मुश्किल काम है। प्लीज पैडी, एक दिन की ही तो बात है।
देखो नीतू, मैं तुमसे झूठ नहीं कह रहा हूँ, मेरा ऑफिस जाना बहुत ज़रूरी है। आज ऑफिस में एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है जिसपे मेरा फ्यूचर और तुम्हारा फ्यूचर भी डिपेंड करता है। प्लीज़ तुम संभाल लो।
यही तो मैं कह रही हूँ पैडी, तुम समझने की कोशिश करो ना।
देखो नीतू, सच तो ये है कि तुम अपने पापा को मुझसे बेहतर जानती हो, तुम उन्हें ज़्यादा अच्छी तरह से समझा सकती हो। और फिर अगर कोई भी टेंशन हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो तो तुम मुझे फ़ोन कर देना, मैं फ़ौरन आ जाऊंगा। ठीक है, बाय।
नीतू ये क्या कह रही हो तुम? तुम ही तो थी जो मुझे समझाया करती थी। जब मैं अमर से प्यार करती थी, प्यार करने के बावजूद अपनी मम्मी से डरती थी, तब तुम ही तो थी जो मुझे कॉन्फिडेंस दिया करती थी, है ना?
और आज तुम ही इस तरह से नर्वस होकर बैठी हो।
हाँ Rashmi, लेकिन तुम्हें नहीं पता, किसी को प्रीच करना अलग बात है और खुद उस पर अमल करना अलग बात है।
नहीं, मैं नहीं मानती। अगर इंसान को खुद पर भरोसा हो ना तो इन दोनों बातों में कोई फर्क नहीं होता। नहीं तो तुम तो मेरी मम्मी को जानती हो ना, अगर वो एक बार ना कह देना तो उनसे हाँ कहलवाना कितना मुश्किल होता है, बल्कि नामुमकिन होता है। लेकिन फिर भी मेरे लिए, सिर्फ मेरी वजह से वो अमर के घर तक गई मेरा रिश्ता मांगने, और फिर हमारी सगाई हो गई और इन दोनों घरों के बीच में एक रिश्ता जुड़ गया, है ना?
हाँ बिल्कुल जुड़ गया, लेकिन कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि किसी भी रिश्ते की कामयाबी शादी में है और अभी तक तुम्हारी शादी नहीं हुई।
मैं जानती हूँ, लेकिन इस बात के लिए तुम्हें खुश होने की कोई जरूरत नहीं। तुम अभी भी एक बहुत बड़ी भूल कर रही हो। तुम्हें तो यह भी नहीं पता कि शादी और सगाई के बीच का फासला बहुत कम होता है।
अच्छा है, बहुत अच्छा है। मुझे तो लगता है कि हर इंसान को तुम्हारी तरह ही सोचना चाहिए और तुम्हारी तरह ही आशावादी होना चाहिए। लेकिन Rashmi, तुम्हें नहीं लगता कि अब तुम्हारे हाथ में सिर्फ एक कटी हुई डोर के अलावा और कुछ नहीं है? फिर भी तुम आसमान की ओर देख रही हो, इस उम्मीद पर कि वो कटी हुई पतंग की डोर तुम्हारे हाथ ही लगेगी। लेकिन अफसोस, हकीकत में ऐसा नहीं होता।
अब तो मुझे यकीन हो चला है कि तुम जैसे लोगों को समझाया नहीं जा सकता, सिर्फ हिदायत दी जा सकती है। और मैं तुमको हिदायत देती हूँ कि तुम मेरे और अमर के बीच में आने की कोशिश मत करो, वरना तुम्हें हार के सिवा कुछ भी हासिल नहीं होगा। समझी तुम?
मुझे चैलेंज मत करो Rashmi. तुम नहीं जानती कि अमर के लिए मैं किस हद तक जा सकती हूँ। देख लेना, एक दिन तुम्हारे ही सामने मैं तुम्हारे अमर को तुमसे जीत कर ले जाऊंगी और तुम्हारे सारे अरमान धरे के धरे रह जाएंगे।
हेलो जी पापा, how are you? क्या कब आ रहे हैं आप? क्या? ओके पापा।
क्या हुआ नीतू? बताओ ना नीतू, क्या हुआ?
Rashmi पापा आ रहे हैं और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। अगर पापा को पता चल गया ना कि मैं यहाँ इस घर में रहती हूँ तो पता नहीं कैसे रिएक्ट करेंगे।
नीतू तुम चिंता मत करो, just be bold, okay? Okay, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छा तुम एक काम करो, तुम पैडी से बात कर लो।
Hello, may I speak to Paddy please?
Sorry ma'am, अभी वो कंपनी डायरेक्टर्स के साथ मीटिंग में बैठे हैं और वो अभी किसी का भी कॉल अटेंड नहीं कर सकते। आप प्लीज दो तीन घंटे बाद ही फोन कीजिए।
हेलो हेलो प्लीज सुनिए तो सही।
क्या हुआ? क्या हुआ नीतू? तुम फिर से रोने क्यों लगी? बता ना।
उन्होंने पैडी को फोन नहीं दिया।
कोई बात नहीं, कुछ नहीं होगा, हाँ सब कुछ ठीक हो जाएगा। अच्छा सुन, मुझे फोन दे, मैं मैं अमर को फोन करती हूँ। हो सकता है कि वही हमारे लिए कुछ उपाय निकाले। अमर, अमर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ गई है।
अरे बताओ तो सही, क्या बात है, क्या प्रॉब्लम है?
अमर, नीतू के पापा भी थोड़ी देर में यहाँ आने वाले हैं। हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि उन्हें कैसे हैंडल करें।
ये तो अच्छी बात है कि नीतू के पापा यहाँ आ रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम क्या है?
Amar, why don't you understand? मैं पापा को इस घर में कैसे ले जा सकती हूँ? अगर उनको पता चल गया तो पता नहीं कैसे रिएक्ट करेंगे। अमर, मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है। तुम नहीं जानते पापा को बहुत गुस्सा आता है और जब उनको गुस्सा आता है तो वो कुछ भी कर देते हैं।
नीतू तुम खामखा परेशान हो रही हो। वैसे भी दिलीप अंकल और पैडी है ना, वो सब कुछ संभाल लेंगे।
अमर, यही तो प्रॉब्लम है, वो दोनों इस वक्त घर पे नहीं है। पापा किसी ऑर्डर के लिए बाहर गए हैं और पैडी पैडी ऑफिस में किसी मीटिंग में बिजी है। मैं उसे फोन कर रही हूँ, कोई उसे फोन भी नहीं दे रहा। अमर प्लीज, अब तुम ही मेरी हेल्प कर सकते हो।
नीतू मैंने कहा ना तुम टेंशन मत लो। Rashmi तुम दोनों मेरे घर चलो, चलो।
हेलो, कहाँ है पापा आप?
यस बेटा, तुमने जहां कहा था वहां पे मैं पहुंच चुका हूं, लेकिन तुम कहां हो?
पापा मैं तो घर पे ही हूँ।
तो बेटे तुम घर पे क्या कर रही हो? मैं तुम्हारे बताए हुए चौल के बाहर तक तो पहुंच गया हूं।
पापा आप गाड़ी वहीं पार्क कीजिए और थोड़े से आगे आइए, वहां पर एक बड़ा सा गेट होगा, हम वहीं पर आते हैं।
ठीक है।
अब क्या होगा?
कुछ नहीं होगा, हम सब है ना, मैं हूं, अमर है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। चल आजा। आ।
ए नीतू बेटे, बेटे कैसी हो तुम? नमस्ते बेटे, नमस्ते।
नमस्ते।
मैं अच्छी पापा, आप कैसे हैं?
मैं तुमसे बहुत नाराज हूं। तुमने शादी कर ली और मुझे बताने की जरूरत भी नहीं समझी। ऐसी क्या नाराजगी है बेटे? बाप हूं तुम्हारा। वो तो मधु काका ने मुझे बता दिया, वरना मुझे तो पता ही नहीं चलता।
पापा वो सब इतना अचानक करना पड़ा और फिर मुझे डर था कि कहीं आप नाराज नहीं हो, इस शादी के खिलाफ नहीं हो, इसलिए।
और Rashmi बेटे, चलो माना कि मेरी बेटी बेवकूफ है, लेकिन बेटे तुम तो मुझे बता सकती थी ना।
वो वो अंकल,
हाँ, तुमने भी यही सोचा होगा कि मैं तो अपनी बेटी की खुशियों का दुश्मन हूं।
नहीं पापा, ऐसी बात नहीं है।
खैर, अब ये बताओ मुझे कि हम लोग यहीं पे खड़े खड़े बातें करते रहेंगे या अपना घर भी दिखाओगे मुझे तुम?
ये तो पागल है अंकल, आप आइए ना, अंदर आइए।
आओ बेटे, चल। नाइस, घर तो तुम्हारा अच्छा है बेटे,
thanks पापा।
लेकिन हमारे घर से थोड़ा छोटा है, बट it's nice. और वैसे अब तो ये तुम्हारा घर है। वैसे बेटे दामाद जी नजर नहीं आ रहे हैं,
पापा वो किसी ज़रूरी मीटिंग में गए हैं, उन्हें तो आते आते शाम हो जाएगी।
और तुम्हारे ससुर जी?
पापा तो सुबह ही चले गए थे, उनका तो डेली रूटीन फिक्स है ना।
नमस्ते अंकल।
नमस्ते। आप?
आ, मैं पैडी का कजिन हूँ, पिछले हफ्ते गुजरात से आया हूँ। वहाँ के हालात तो आप जानते ही हैं। सोचा यहाँ आकर पैडी की मदद से कोई छोटा मोटा बिजनेस शुरू करूँगा।
बेटे I am really proud of my son in law.
इतनी छोटी सी उम्र में लोगों की मदद करने लायक हो गए हैं वो। अब तो उससे मिलने को बहुत जी चाह रहा है।
आ, अंकल आप अंदर आकर बैठिए ना, आइए।
नहीं बेटे, नहीं नहीं, क्या है कि एक दो मीटिंग्स अटेंड करनी है। ऐसा करते हैं नीतू बेटे, तुम मेरे साथ चलो, पैडी को शाम को फोन कर देंगे, फिर हम लोग एक साथ डिनर करेंगे। क्यों?
डिनर तो करेंगे पापा, लेकिन अभी मैं आपके साथ नहीं आ सकती।
क्यों?
वो वो कहते हैं ना पापा, वो रिवाज होता है कि जब लड़की पहली बार अपने मायके जाती है तो अपने पति के साथ जाती है। तो आप चलिए पापा, मैं पैडी के साथ आती हूँ।
अरे वाह, मेरी बेटी तो वाकई बड़ी हो गई है, बहुत समझदारी की बातें करने लगी है। भगवान करे तुम्हारा दामन हमेशा खुशियों से भरा रहे। अच्छा बेटे, मैं चलता हूं, शाम को मुलाकात होगी। नमस्ते बेटे, बाय बेटे, bye.
Bye.
Thanks, thanks both of you.
इसमें thank you की क्या बात है। लेकिन नीतू, मुझे लगता है कि तुम्हें अपने पापा को सब सच बता देना चाहिए था, क्योंकि जब उन्हें सच्चाई का पता चलेगा तो दुख तो होगा ही।
हाँ नीतू, अमर बिल्कुल ठीक कह रहा है, तुम्हें पापा को सब कुछ सच सच बता ही देना चाहिए।
मैं भी यही सोच रही हूँ कि शाम को उनको सब कुछ सच सच बता दूंगी, तब पैडी भी मेरे साथ होगा और मुझे हिम्मत भी मिलेगी।
हाँ,
भाऊ, चाय पानी कुछ दूं?
नीतू कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही है।
पता नहीं कहाँ चली गई।
कब की गई है?
अब दो घंटे होने को आए, आती होगी।
लो आ गई।
नीतू कहाँ गई थी तुम? किसी को बताया भी नहीं।
वो पापा, मैं मंदिर गई थी और फिर कुछ सामान भी लाना था।
अरे लेकिन तू तो खाली हाथ आ रही है।
आंटी, मैं अपना पर्स घर में भूल गई थी, मैंने सोचा कल जाकर ले आऊंगी।
और कितना झूठ बोलोगी नीतू?
आती रहेंगी बहारें, जाती रहेंगी बहारें। दिल की नजर से दुनिया को देखो, दुनिया सदा ही हंसी है। हो हो आती रहेंगी बहारें।